हाई फ्रेंज अगर आप हमारे वीडियो को सबसे पहले देखना चाहते हैं तो अभी हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं राहत नहीं ये पेट्रोल के दाम करने के नाम पर खेल कर रहे हैं सरकार पेट्रोल के दाम में मोधी सरकार ने जो राहत दी है वो तो दी है लेकिन इसमें राहत से ज्यादा राजनीती है आपको बताते है कि कैसे बीजेपी ने पेट्रोल के दाम पर राहत के जगर राजनीती की बड़ी बात ये है कि ये राहत राहत नहोकर राहत का दिखावा ज्य सरकार्नी जन्ता से लिए गए पैसे तक उसे नहीं लोटाए हैं। केंद्र ने पेट्रोल डीजल पर टैक से अपना खुब भरा है। बताने की जरुवत नहीं कि सभी राज्यों ने भी चाहिए जिस पार्टी के सरकार हो पेट्रोल डीजल पर टैक से खुब कमाई की है और कह रहे है। इससे पहले पिछले साल अक्तूबर में केंद्र ने तो सरकार ने लगातार एकसाइस ड्यूटी बढ़ा कर अपना खजाना बढ़ाया और जनता को घटे दाम का फाइदा नहीं मिलने दिया। एकसाइस ड्यूटी दस बार बढ़ाये गई। लगातार खजाना भरने के बाद जब कच्चे तेल का दाम बढ़ने लगा तो सरकार को साप सुंगया वो बटोरे हुए खजाने पर कुंडली मारे बैठी रही अब जितना पैसा कमा था उसकी ब्याज के बराबर पैसों से देडर रुपे लीटर का दाम कम करके वावाही लूट ली तेल कमपनियों को भी मुणाफ़ एक रुपे लीटर कम करने को कहा गया सवाल यह उटता है कि तेल कमपनी अब तक एक रुपे लीटर ज्यादा मुणाफ़ और सरकार देख रही थी क्यों जनता लुटती रही त्राहे माम करती रही और सरकार अपना मुनाफ़ा बढ़ाती रही पेट्रोल डीजल पर एकसाइस ज्यूटी में बढ़ातरी की वज़स से पिछले चार सालों में केंद्र का एकसाइस कलेक्शन दुगना से भी ज्यादा हो गया 2014-15 में जहां केंद्र का एकसाइस कलेक्शन दिन्यानवी दिशमले 184 करोड रुपए था वही 2017-18 में ये बढ़कर 2.3 लाग करोड रुपए हो गया इसी तरह राजु की वैट रिवेन्यू में भी इजाफा हुआ 2014-15 में राजु का वैट रिवेन्यू 1.3 लाग करोड रुपए था जो 2017-18 में बढ़कर 1.8 लाग करोड रुपए हो गया प्रत्यक्षकर संग्रह में इजाफा इस साल अप्रेज सितंबर की बीच भारतियों ने 5.47 लाग करोड रुपए प्रत्यक्षकरो के तौर पर चुकाया है यह पिछले वित्वर्ष की पहली छमाई से 17 प्रतीशत ज्यादा है परसनल और कॉपरेट टाक्स केलेक्शन भी 19 प्रतीशत बड़ा है जब भारतिय ज्यादा टाक्स जमा करते है तो इसका मतलब है कि पहले से ज्यादा लोग और कमपनिया टाक्स अदा कर रही है और इसका ये भी मतलब है कि वे पहले से ज्यादा कमा रहे है Corporate द्वारा Advanced Tax जमा में 16 प्रतिशित और लोगो द्वारा Advanced Tax जमा में 30 प्रतिशित का इजाफा हुआ है वित्तमंत्री जेटली ने गुरवार को ये भी कहा कि प्रत्यक्षकर संग्रह में इजाफा से राजकोश घाटा को कम करने में मदद मिली है उन्होंने पेट्रोल डीजल पर राहत के लिए इससे भी एक बज़ा बताई